हेलो नमस्कार दोस्तों आपका एक वर फिर से स्वागत है चार्टोदा वीक वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो काफी इंटरस्टिंग है क्योंकि मैंने काफी स्टोक देखने के बाद दो ऐसे stocks find किये हैं जिसमें एक stock में multi-year breakout है और दूसरे stock आपको watch list में radar में रखना है जिसमें अभी breakout आने वाला है तो उन दोनों stocks को हम discuss करेंगे उससे पहले nifty और bank nifty का एक short में update weekly chart के coding और आज की वीडियो में मैं आपको यह बताऊँगा कि मेरा कौन सा favorite chart pattern है तो वो आपको stock में ही दिखाई देगा तो उससे पहले एक short update nifty में nifty का आप देखी यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, after 6 candle बनने के बाद एक यहाँ पर red candle बनी है वो भी weekly के chart पर तो यह candle थोड़ा indecision है कि अब भी इस candle के बाद जो next candle बनेगी means अगर यह हम इस candle का high जो बना है करीब अगर हम next week ठारा 450 के उपर sustain रहते हैं टिकते हैं तब हम जा सकते हैं ठारा 500 और 650 के level तक और in case अगर हम ठारा 200 का level break करते हैं उसके नीचे continue sustain रहते हैं तब हम 18, 100, 11, 1000 के level भी आपको immediately देखने को मिल जाते हैं क्योंकि यह जो यहाँ पर breakout हुआ था तो यह यहाँ पर in case retest करने आ सकता है यह 18,000 और 17, 900 का level तो अभी हम बिल्कुल एक कैसे alert level पर पहुंच चुके हैं जहाँ पर आपको nifty के stock कास्त तोर पर nifty के stocks में आपको alert रहना होगा कि कोई अगर एकदम से कोई बड़ा fall आ जाए 200, 300 point का तो फिर वहाँ पर आपको alert रहना है तो अभी next week काफ important रहे गए कि हम कहाँ पर sustain होते हैं कहाँ पर close होते हैं दूसरा आप देखोगे क्योंकि ये सब जो है ये bank nifty की वज़ा से हमें देखने को मिल रहा है क्योंकि bank nifty में अगर आप देखोगे तो bank nifty में यहाँ पर ये जो इसका breakout आया था अभी जो कि 2021 के जो बाद जो breakout आया तो breakout के बाद ये जो candle बिल्कुल एक small candle और इस small candle में अगर आप डेली का चार्ट देखोगे यहाँ पर तो ये डेली का चार्ट अगर देख रहे हो तो bank nifty अभी 4-5 डेस से सिरफ एक 200-300 के point में trade कर रहा है means ये approximately 4-300 से लेकर 4-600 तक तो अभी ये उस move में trade कर रहा है तो इसमें भी आपको important ध्यान जाइए यही रखना है कि अगर bank nifty अगर ये 41-800 के नीचे close दे रहता है weekly उसके नीचे sustain रहता है तो हम इमेडिएटली नीचे जा सकते है इस 10 लाइन को touch कर सकते है और इस 10 लाइन को 800 तक के तो important next week रहेगा तो आपने ध्यान रखना है कि अगर bank nifty में breakdown आया तो फिर nifty में भी आपको देखने को मिलेगा तो ये तो थे हमारा एक short में nifty bank nifty का update ये आप कहलेजिए ये mirror view personal view आपका अपना analysis भी हो सकता है और आप अपना analysis आप इसमें add कर सकते हो क्योंकि fresh तेजी तभी बनेगी जब ये 42 600 के उपर bank nifty टिकेगा तो आगे बढ़ने से बहले request रहेगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नी किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon प्रेस कर लीजिए क्योंकि मैंने यहाँ पर अपने चैनल पर यूटूब पर आपके साथ एक swing trading strategy भी डिसक्स की हुई है आपके साथ nifty bank nifty की strategy भी डिसक्स की तो वो आप प्लीज भोच कीजिए जाके देखिए तो आगे हम बढ़ते हैं अब हमारे first chart of the week stock तो आगे बढ़ने से पहले आप सिर्फ केस्ट रहेगी तो वीडियो पी जुरूर लाइक कर दीजिए तो हमारा जो first chart of the week stock है गाइस वो है जी ये बी आर आ ये ये ल कैप्रियल इंडिया इसका chart काफी beautiful है काफी important chart pattern है यहाँ पर देखिए यह देखिए इसका chart pattern काफी important है अगर आप बड़े time frame में देखोगे तो यहाँ से आप देखिए यहाँ पर एक रेंडियो पर बना यह नीचे शाफ़ाल हुआ फिर उपर और यह sustain हुआ तो यह होता है inverse head and shoulder pattern और आप इसमें देखोगे कि multi-year breakout है यह 2018 का level था जो यहाँ से बार बार यह resistance कर रहा था अभी फिर इसने resistance किया था तो उपर 21 में और आप दुआरा फिर यह स्टंबर 22 में तो अब यह finally यह break level हो चुके हैं तो इसके उपर अभी हमें एक closing मिल चुकी है तो मेरा भी यह खास pattern रहता है बली यह short term में भी pattern बले जैसे 1 hour, 2 hour यह short term में बिल्कुल आपको कहीं यह तो multi-year आपको यहाँ पर यह chart pattern दिखाई दे रहा है बट अगर short term में भी दिखाई दे तो वहाँ पर भी मैं इस chart pattern पर जुरूर ट्रेट करता हूं तो वहाँ पर confidence जाध रहता है क्योंकि आप इसका logic देखोगे तो logic आप देखिए कि यहाँ पर क्या होगा कि price नीचे ग जो big player है उनके move को catch करना perfectly उनके साथ जैसे entry करना ताकि आप trap ना हो जाए क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जैसे motion trader क्या करते है कि जैसे यह breakdown हुआ exit करगे बट उसके बाद से देखिए आप breakdown हुआ यह trap हुए बीरिश लोग trap होगे और उसके बाद से कैसा है इ आपको फिस क्योंकि big player वहाँ पर trap करके फिर वो quantity buy करते हैं तो आप भी अगर चाते हो कि हम भी यही चीज सीखना चाते हो आप कि आपको क्योंकि आपको क्या है कि माली जी आपको projection भी आता है chart pattern भी आता है candlesticks भी आता है आपको यह सब कुछ आता है बट अगर आपको advance projection न लाई master class मैं आपके लिए कर रहा हूँ यह first time क्योंकि काफी टेटर कहते हैं सिर्फ हमें ऐसा course मताईए जो सिर्फ हम एक है दो दिन में तो मैंने दो दिन के अंदर के लिए आपको यह master class आपके लिए ready किया है विल्कुल यह live रहेगा इन केस अगर आप live वी टेंड नहीं कर पते हैं तो अभी तो यह live session हमारा होगा यह two days का session होगा 24th अभी नवंबर को 24 और 25 को 7 p.m. to 9 p.m. 25 को 11 a.m. to 1 p.m. और यह zoom meeting के तुरू होगा link आपको मिल जाएगा आपको क्या करना होगा कि आपको link जो हमारे description box में होगा उस link पर click करकर आपको यह course के लिए enroll करना है और app को download करना है और इसमें देखिए guys आपको perfectly यह बताया जाएगा कि perfectly one entry और exit plan setup बताया जाएगा कि perfectly कहाँ पर आपको entry करनी है कहाँ पर आपको exit करना है तो इसमें आप दोनों कोई भी आज बहले आप intraday करते हो swing trading करते हो तो क्योंकि हम उसकी जो practice होगी 25 को वो आपको live market में practice कराएंगे intraday वे उसमें ट्रेडिंग दोनों बहुत के लिए साथ मिसमें आपको bonus यह रहेगा कि एक तो आपको recording मिलेगी साथ में आपको scanner भी बताया जाएगा और अगर in case आप देखना जाते हो यहाँ पर यह देखिए हमारी app के अंदर तो यह आपको app मिल जाएगा अग आपको live market में calls भी देते रहते हैं कभी nifty bank nifty या कभी कोई stock आपके लिए comment करते रहते हैं तो app जो आपको link आपको description और comment books में हम डाल देंगे तो उस link पर आप click करकर session को roll कर सकते हो अगर session को roll नहीं भी करना है तो आप simply app को download कर सकते हो वहाँ पर भी आपको काफी कुछ benefit मिल तो अब बात कर लेते हैं यह हमारा फर्स जो chart of the week talk है कि इसमें आपको entry कहां करनी है तो entry अभी देखी कि जैसे इसमें breakout आया तो immediately आप एकदम से ज्यादा quantity में entry मत कीजिए क्योंकि आप stock का structure देखी यहाँ पर अगर मैं आपको screen पढ़ी करता हूं कि latest आपको structure दिखाता हू कि price यहाँ पर देखी नीचे गया इसने पहले यहाँ पर 125 पर उपर breakout दिया फिर थोड़ा sustain रहा retest किया और फिर उपर फिर थोड़ा नीचे retrace किया जहां से यह फिर यहाँ breakout होगा तो यहाँ पर इसने कुछ time spend किया उसके बाद फिर breakout तो अगर आपको यह थोड़ा नीचे कि यह जो अभी लास्ट इस में यह 145 काप्स तो प्लोस रख सकते हैं कि अगर इसके नीचे ब्रेक हुआ तो फिर यह द्वारा से प्राइस नीचे चला जाएगा तो देखे मैं आपको यह 200 इमें वाल स्टेजी का पूरा एक setup बताया हुआ है तो उसमें भी यह देखिए य भी आपको breakout नजर आता तो टार्गेट की बात करें तो टार्गेट आप देखिए इसमें टार्गेट यह जो अभी इसमें जो lifetime हाई है 2017 का करीब करीब 220 तो आप इसमें 220 के टार्गेट तक जा सकते हो बट आपको इसमें यह दिया लखना होगा कि आपको तोड़ा time देना प तो उसी के coding आप ट्रेड केजिए दूसरा stock है जो दूसरे stock से पहले मैं देखो आपको उसका बताता हूँ कि यह देखिए हमारा एक free telegram channel है इसका link भी आपको description और comment box में मिल जाएगा और यहाँ पर आपको देखिए हम काफी live market में update देते रहते हैं एक stock देखिए देखिए मैंने आपके साथ video share किया था अगस्ट 24 2020 को panma petrochemical limited share 24 अगस्ट को मैं भी आपको chat पर दिखाऊंगा क्योंकि जो हमारा next stock है कि जिसमें भी बड़ा breakout और वले वो यह ही stock है तो यह stock मैंने आपको यहाँ पर आप देखिए यह stock recommend भी किया था कभी अगस्ट 14 2020 को 14 अगस्ट को भी recommend किया था पहले यहाँ पर live आपको 40 43 के price पर buy किये और 85 तक के target तो मैं अब आपको चार्ड लेकर चलता हूँ तो यह देखिए यह है Panama petrochemical का चार्ट टोकन आप देख सकते हो यहाँ पर इसमें आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ शो करता हूँ यहाँ पर यहाँ पर आप देखिए इसमें बड़ा बड़ा लाइन ब्रेक आउट हुआ था और उसके बाद यह फिर से इसमें यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि यह यहाँ पर inverse hand and shoulder pattern बना था तो यह देखिए क्योंकि आपको इसकी practice होनी चाहिए तो यह देखिए तो यहाँ पर भी यह यहाँ पर breakout हुआ था तो यहाँ पर double confirmation थी और कुछ यहाँ पर data point भी था हमारे पास कि multi-year कैसे हम stock identify करते हैं अगर यह वाला course पर आपने guys join करना है तो आपको मेरी app के अंदर मिल जाएगा उसमें है my best multi-bagger strategy कैसे उसमें हम multi-bagger stock find करते हैं तो वो वाला भी मैंने आप वहाँ पर upload किया हुआ है बिल्कुल small charges में है तो यहाँ पर यह देखिए यह देखिए 24 अगस्त को यहाँ पर आपको दिया था वीडियो और वीडियो का अगर आप देखोगे title तो यहाँ पर देखिए कि weekly daily breakout की stock में अभी तो शुरुआत है बड़े बड़े target आनप ब देखिए वह इस्टो 50 वाला 360 आ चुका है तो इसमें आपने ध्यान क्या रखना है कि अभी यह देखिए अभी यह 352 पर है तो अगर जैसे ही यह 362 के उपर breakout देता है इसके उपर sustain रहता है तब आप इसमें बाइ कीजिए या फिर आपको थोड़ा नीचे मिल जाए यह 300 के कीजिए नीचे अगर आपको यह 300 के पास मिले तब भाई कीजिए या फिर 362 के उपर निकले तब भाई कीजिए क्योंकि इसमें आप देखते हो कि retrace भी आता है तो एकदम अभी fast इसमें down भी आता है तो इसलिए इसमें आप पुरा stop loss के साथ ही trade करें अगर आप shorter में करते ह तो इसलिए गाईज मेरे disclaimer भी रहेगा कि मैं जो भी आपके साथ अभी दोनों stock discuss की हैं तो आप प्लीज अपने financial advisor से ला लीजिए अपने self study कीजिए तब ही उसी के base और risk management को समझिए उसी के coding आप stock में entry कीजिए otherwise आपना analysis करके वो ही ज्यादा best रहता है अगर आपको proper technical analysis आता है तो guys अगर आपको भी लगता है को ऐसे stock size जिसमें break out आने वाला हो जिसमें break out एक अच्छा आ सकता है क्योंकि volume के साथ और मैं आपको एक miss point कर गया कि Gabriel में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर volume भी था तो यह जो आप volume हो यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर यह देखिए volume तो यह volume भी देखिए काफी time बाद यहाँ पर volume आये है तो इसलिए stock में यह जो chart of the week stock में इसलिए एक ही account कर रहा हूँ दूसरा जो stock आपको बताया है वो आप सिर्फ उसको boss list में add कीजिए कि उसमें अगर आपको breakout आए तब उसमें entry कीजिए तो यह इसमें जो volume है तो यह अभी काफी ओर भी आपको confidence देते है तो इसलिए इसमें आपको इसलिए वोलरों की थोड़ा नीचे मल जाए तब यह आप add कर लाना और अगर आपको कोई ऐसा stock लगता हो जिसमें volume के साथ multi-ear breakout है या फिर को जागा तो मैं आपको वहाँ पे reply करके जुरूर उसका बताऊंगा इसके लाबा कोई भी आपको suggestion हो तो most welcome आप suggestion मुझे दे सकते हो comment box में तो I hope कि उमीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगए होगे और आपने वीडियो को like कर दिया होगा फिर मिलेंगे एक और आप वाद